आज आपको एक बहुत ही अमेजिंग एक जो ट्री है हमारी यहाँ पे एक पौधा है राधा अभी तो ट्री तो ने बोल सकते उसको पर एक ऐसा पौधा है जो कि जुसको बहुत ही पवित्र माने जाता है हमारी यहाँ पे और यह है गूगल और गूगल का जो पौधा है यह जो गूगल सर्च कर रहे हैं वो गूगल नहीं है, जो कि शायद नई जनेरेशन को वालू भी ना हो, बट ये गूगल है, जो कि हवन में और जो हमारी घर पे धर्मिक क्रिया होती है, जिसमें आप अगर होम हवन करते या पूजा करते तो उसमें गूगल का प्रयोक किया जात ही इसका एक इंट्रिस्टिंग आस्पेक्ट यह है कि यह करीब तीन साल पहले इसका एक छोटा सा स्टिक हमें मिला था, और यहां पे नजदीक में करीब-करीब यहां से 30-40 किमिटर दूर, लिटल रन अफ कच के अंदर एक मात्र गूगल का ट्री है यहां पे, और रधर प इसका टैनी हम लोग काट के लेके आये थे, इतनी सी डाली थी और लेकर आने के बाद मैं इसको ऐसे ही दो साल तक ऐसे ही पढ़ा रहा, उसका कोई प्रॉपर जगा नहीं मिली प्लांटेशन के लिए, तो हम लोगों ने ऐसे ही रखा था इसको जमीन पर, और दो साल तक यह प्रॉपर से जब भी दो साल में दो मॉन्सून आये और दोनों टाइम पर इसमें से नहीं नहीं पते इसमें से उगने लगे, ऐसे ही जमीन पर पड़े पर जो कि पहली बार हम लोगों ने किसी एक पौदे में ऐसा कुछ देखा कि अपना इसकी खुद की ताकत बोलो या ज पावर है इसमें गुगर में जिसके कारण यह बिल्कुल ऐसा ही रहा जरावी सुखा नहीं दो साल तक और दो साल के बाद में जहां पर इसको लगाया तो आप देख सकते हैं कि इतना ग्रो किया है इतना सा एक छोटा सा एक इतनी सी टैनी ती इतनी सी डाली ती इसमें से इ कि जो भी है इसमें इसको बहुत ही पुवित्र बार जाता है तो ओविस्टी वो एक डिवाइन पावर है इसमें एक उशक्ति है जो कि इसको इस तरह से ये उसको इस तरह से रखती है इसको थैंक यू फो वोचिंग और प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब पचास के उसपार हमारा जो इंस्टाग्राम का हैंडल है वो भी हैं पचास के उसपार अंडर्सकोर लाइफ ब्यांड 50 थैंक यू